सबको आज हम सब लोग मकर संक्रांति के विषय में जानेंगे और देखेंगे मकर संक्रांति का क्या महत्व है, मकर संक्रांति को मकर संक्रांति कही जाती है और किन किन चीजों का दान करना चाहिए और कैसे। तो सबसे पहले हम देखेंगे मकर संक्रांति नाम क्यों पड़ा, क्योंकि सूर्य इस समय मकर राशि पर जाते हैं, इसलिए इस दिन को हम कहते हैं मकर संक्रांति। तो इसका बड़ा धार्मिक महत्व है। भारत के अधिकांश लोग किसी न किसी पवित्र नदी में स्नान करते हैं और स्नान करके परमात्मा का नाम लेना बहुत ही अपना पवित्र काम समझते हैं और दान देना भी इस दिन बहुत अच्छा माना जाता है। तो दान देने में तिल और गुड़ का दान इस समय बहुत महत्व रखता है। इसके अलावा खिचड़ी चूंकि इसके कहते हैं, तो इस दिन खिचड़ी खाई जाती है और खिचड़ी बनाई जाती है। इसके साथ साथ खिचड़ी का दान भी किया जाता है। तो खिचड़ी में चावल, दाल और इस दिन जो मूंग और उड़द की खिचड़ी लोग ज्यादा खाते हैं और इसका दान भी करते हैं। इसके साथ साथ एक प्रयोग और भी कुछ लोग करते हैं कि तिल गुड़ के लड्डू बनाएंगे, उसमें कोई न कोई सिक्का या क्वाइन रख देंगे धुल करके और बना के रख देंगे और लोगों को दान करते हैं। तो इसे कहते हैं गुप्त लक्ष्मी का दान भी कहते हैं कि भगवान को या लोगों को दान करें तो निरोग रहेंगे। कहते हैं कि तिल गुड़ के दान से हमारा शरीर स्वस्थ और निरोग रहता है। दूसरों को जो हम खिलाते हैं तो दूसरों को खिलाने का मतलब तो दूसरों को खिलाएंगे तो खुद भी खाएंगे। तो तिल गुड़ का प्रयोग अगर हम खुद भी खाते हैं तो बहुत ही अच्छा है। अब जानते हैं मकर संक्रांति का अलग अलग जगहों पर अलग नाम है। जैसे पंजाब में इसको लोहड़ी के रूप में मनाते हैं, आसाम में बिहू के रूप में मनाते हैं और दक्षिण भारत में पोंगल के रूप में मनाते हैं और हम गुजरात वाले इसको तिलगुड़ का त्योहार कहते हैं और उत्तर प्रदेश वाले इसे खिचड़ी के नाम से सामान्य तौर पर जानते हैं और लेकिन इसका शास्त्रीय नाम है मकर संक्रांति। तो बहुत ही बड़ा भारत का धार्मिक पर्व है और पहले जमाने में नए अनाज का भी कुछ लोग इस दिन सेवन करते थे। तो ये इस प्रकार से हमारे जीवन में हमारे उत्सव जो होते हैं हमारे जीवन में नया रंग भरते हैं और हम सभी लोग उत्सव धर्मी लोग हैं। तो और भारतवर्ष में इसका विशेष ये है कि हम दूसरे जगहों पर जाएं, इसके लिए तीर्थाटन और नदियों में स्नान का बड़ा महत्व दिया गया। यद्यपि श्रीमद् भागवत में कहा गया है कि नदियों का स्नान नहीं, संतों का वाणी ही तीर्थ के समान है। फिर भी चूंकि सनातन काल से हम लोग एक दूसरे प्रदेशों की यात्रा करते रहे हैं और जब नदियों में लोग स्नान करने जाते हैं, जैसे गंगा जी मान लो यहाँ से बहुत दूर है, हम गंगा जी स्नान करने जाएंगे तो इसी क्रम में एक यात्रा भी होगी, लोगों से मिलेंगे और वहाँ की भाषा की जानकारी होगी, सब सभ्यता संस्कृत, लोगों से बातचीत, अलग अलग रीति रिवाजों को जानना, ये सब उद्देश्य था पूरे देश को जानने का। तो ये बहुत सारे मान्यताओं को लिए हुए था और इसकी इतनी अधिक मान्यताएं हैं। और भगवान ने भगवद गीता में कहा है कि श्रद्धा मय पुरुषा, और श्रद्धा के साथ जो दान किया जाता है उसका बहुत महत्व होता है। तो इस दिन हम सभी को श्रद्धा के साथ दान करना चाहिए, अपनी वाणी को संयम में रखना चाहिए, अनावश्यक किसी पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ लोगों की भलाई के लिए भी सोचना चाहिए, एक दूसरों के लिए हम क्या कर सकते हैं। और विद्या दान से बड़ा कोई दान नहीं माना जाता है, तो कम से कम दूसरों को पढ़ाएं, आसपास के चीज़ों को स्वच्छ रखें। बहुत सारी चीज़ें हम कर सकते हैं, तो उन सब सारी चीज़ों को करें और अपने देश का नाम पूरे विश्व में, ब्रह्मांड में अच्छा करें। शुभ भावना सबको रखें, इससे बड़ी कोई बात नहीं है। तो सबको ओम धन्यवाद। हमारे।